जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको पता है आपके पेट के एग्जाम लगे हुए हैं और उसके लिए हमने कहा था कि हम हर एक चीज़ की क्लासेस लेकर आएंगे। आपको पता है स्टैटिक जी की क्लास चल चुकी है, साइंस की क्लास चल चुकी है और ये इतिहास की पहली क्लास है। ठीक है, बहुत ही शानदार तरीके से देखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ देखेंगे और बहुत ही कम समय में बहुत ही कुछ ज़्यादा देने की कोशिश भी करेंगे। ठीक है, बस I hope आप सभी भरोसा रखिएगा। ठीक है, और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए अगर आप शेयर करते हैं तो आ, और भी ज़्यादा बच्चों तक पहुंचेगा। और मैं आपको बता दूं ये सारी सारी क्लासेस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है आपके पेट एग्जाम की। तो चलिए शुरू करते हैं, आज देखते हैं इतिहास। उसके पहले मैं थोड़ा सी चीज़ें बता दूँ आपको कि साथियों आप सभी के लिए अगर आप कनिष्ठ सहायक की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों तो सर्वश्रेष्ठ टीम के साथ मैं लेकर आया हूं सफलता टू पॉइंट जीरो अड़तीस सौ इकतीस पदों के लिए। ठीक है, अड़तीस सौ इकतीस पदों के लिए अगर आप जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ, या अगर आपके पेट में बासठ प्लस नंबर है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। देखिए इसमें क्या है कि मैं और संजीव सर दोनों Junior Assistant खुद सेलेक्टेड है दोस्तों। आपको हिंदी, कंप्यूटर और यूपी जी के पढ़ाने वाले हैं, जीएस पढ़ाने वाले हैं। उसके अलावा विवेक सर दोस्तों आपको पता है एमटीएस की जॉब कर रहे हैं दोस्तों, इसको रिजाइन करके ट्रेन मैनेजर हैं, गुड्स गार्ड ज्वाइन करने वाले हैं, तो ये आपको रीजनिंग पढ़ाने वाले हैं। और संदीप सर आपको साइंस पढ़ाने वाले, जो कि बहुत ही बेहतरीन टीचर हैं, आपने इससे पढ़ा भी होगा। चलिए, और ये मात्र दोस्तों तीन सौ निन्यानवे रुपये में अभी आपको मिल जाएगा। ठीक है, और अगर कोई जानकारी चाहिए आपको तो इस नंबर पे हमसे कॉल करके या फिर मैसेज करके या फिर व्हाट्सएप करके दोस्तों हमसे पता कर सकते हैं। ठीक है, मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में जल्दी दोस्तों इसका प्राइस चार सौ निन्यानवे होने वाला है। ठीक है, और उसके अलावा दोस्तों ड्रीम बैच में लेकर आया हूँ जेल वार्डर और कांस्टेबल की वैकेंसी के लिए दोस्तों आपको बता दें। ठीक है, और ये दोस्तों आपको मिल जाएगा, ये भी अभी आपको तीन सौ निन्यानवे रुपये मिल जाएगा। हमारे Gyan RBL ऐप को इंस्टॉल करना होगा, वहीं से दोस्तों ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। ठीक है, तो पूरी तैयारी आपको करवाई जाएगी बेहतरीन तरीके से, तो आप जुड़ सकते हैं हमारे कोर्सेज के साथ मात्र तीन सौ निन्यानवे में संपूर्ण तैयारी के लिए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। तो साथियों आज हम देखने वाले इतिहास, अब आज हम इतिहास शुरू करेंगे और इतिहास का ये पहला पार्ट है। ठीक है, तो इतिहास शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं इतिहास क्या है। तो मैं बता दूं, देखिए इतिहास क्या है वो तो आपको पता होगा कि जो बीत जाता है दोस्तों हमारा, जो भूतकाल में हुई चीज़ों को क्या कहते हैं, इतिहास कहते हैं। देखिए हमें आपको बता दें कि हमें इसकी परिभाषा नहीं देखनी। देखिए जो चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं एक्यूरेट दोस्तों उसी चीज़ों पर हमें फोकस करते हुए चलना है, है ना, फालतू चीज़ें पर हमें ध्यान नहीं देना। तो चलिए शुरू करते हैं इतिहास के बारे में। ठीक है, तो इतिहास के जनक कौन है? तो दोस्तों कौन है? हेरोडोटस, है ना। कौन है? हेरोडोटस दोस्तों इतिहास के जनक है, जो कि यूनान के थे। आपसे पूछा सकता है कि कहाँ के निवासी थे, तो यूनान के थे। और देखिए इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी हिस्टोरिका, इसी की वजह से इनको इतिहास का जनक कहते हैं। किसको?
आपसे पूछेगा कि फादर ऑफ हिस्ट्री कौन है, तो हेरोडोटस दोस्तों कहाँ के थे? यूनानी थे, ठीक है, याद रखेंगे। और देखिए ये क्वेश्चन आपके यूपी पीसीएस 2017 में पूछा गया था कि भारतवर्ष के लिए इंडिया शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया। देखिए भारत को इंडिया भी कहते हैं, आपको ये चीज पता होगी, इंग्लिश में इंडिया लिखते हैं, तो भाई इंडिया शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया भारत के लिए दोस्तों, तो आपको बता दें किसने किया, हेरोडोटस है ना, इंडस नदी के किनारे था इसलिए इसको इंडिया कह दिया, ठीक है। ये आपके यूपी पीसीएस 2017 में पूछा गया कि सबसे पहले भारतवर्ष के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग किसने किया, तो हेरोडोटस, जो कि क्या है साथियों, आपके क्या हैं, ये हिस्ट्री के जनक भी हैं, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन और आपका पूछा गया था कि मां भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहां से मिले, तो नर्मदा घाटी से। कहां से दोस्तों? नर्मदा घाटी से दोस्तों सबसे पहले मानव के साक्ष्य मिले। ये यूके पीसीएस 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो याद रख लेंगे। अगर आपसे पूछता है कि भारत के लिए, है ना, भारत के लिए इंडिया शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया, हेरोडोटस ने। और मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिले दोस्तों, ठीक है, तो यूके दो, यूके में, सॉरी नर्मदा घाटी में मिले हैं। ये यूके पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन भी है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए 1904 में करजन के समय, आपको पता है करजन होता है दोस्तों 1904 में और 5 में करजन ही दोस्तों बंगाल विभाजन करता ना, याद आया ना, 1905 में करजन द्वारा बंगाल विभाजन किया था ना। उसी समय क्या होता है 1904 में करजन के समय, देखिए करजन जो ये वायसराय था भारत का, ठीक है, करजन के समय क्या होता है कि भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना की जाती है, भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना की जाती है, जिसका अध्यक्ष अलेक्जेंडर कनिंघम को बुलाया था। किसको? कनिंघम को, ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपसे पूछ सकता है भारतीय पुरातात्विक विभाग की स्थापना किसके समय होती है? करजन के समय। इसका पहला अध्यक्ष कौन होता है? अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। और दोस्तों इसीलिए याद रखेंगे, इसीलिए हम अलेक्जेंडर कनिंघम को क्या बोलते हैं? भारतीय पुरातत्व शास्त्र का पिता। दोस्तों ये पूछा गया कई बार क्वेश्चन, याद रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछेगा कि भारतीय पुरातत्व शास्त्र का पिता किसको कहते हैं, तो अलेक्जेंडर कनिंघम को। कहाँ कहाँ पूछा गया? तो एमपीपी से 2017 में, इलाहाबाद हाई कोर्ट अभी जो एग्जाम होता दोस्तों, ठीक है, उसमें पूछा गया 2022 में, ठीक है, तो याद रख लेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब दोस्तों यहीं पर एक नोट पॉइंट देख लेंगे हम भीमबेटका के गुफाओं के बारे में, ठीक है। देखिए भीमबेटका या, याद रखेंगे ये मध्य प्रदेश में, तो भीमबेटका के जो जो शैलाश्रय आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्रों और शैलाश्रय के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों ये एनटीपीसी 2021 से पूछा गया था कि भीमबेटका शैलाश्रय किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, तो आदि मानव द्वारा बनाए गए शैल चित्र और शैलाश्रय के लिए प्रसिद्ध कौन? भीमबेटका। आपके एनटीपीसी में पूछा गया क्वेश्चन 2021 में। अब भीमबेटका दोस्तों बहुत सी चीजें पूछा थी, इसकी मतलब इसकी खोज कब हुई, तो आप बता दें कि भीमबेटका गुफाओं की खोज कब हुई, तो याद रखेंगे उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में। ये भी आपके आरआरबी एनटीपीसी 2021 से पूछा गया। और खोज किसने की दोस्तों, भीमबेटका की गुफाओं की खोज किसने की, तो डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर ने। किसने? डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर ने दोस्तों की थी। ये आपके एमपी पीसीएस 2020 में पूछा गया क्वेश्चन। तो यानी कि भीमबेटका से कुछ भी पूछा जाए आपको हमने सब कुछ बता दिया कहाँ भीमबेटका, तो मध्य प्रदेश में मिल जाएंगे। ठीक है, अब देखिए जब हम इतिहास की बात कर रहे थे तो इतिहास को हम तीन भागों में बांटेंगे। कितने भागों में? तीन भागों में इतिहास को बांट के हम पढ़ेंगे। ठीक है, याद रखेंगे तीन भागों में इतिहास को बांटेंगे। याद रखना, आपसे पूछेगा इतिहास कितने भागों में बांटा, तो तीन भागों में इसको हम बांट के पढ़ेंगे। पहला है प्राग ऐतिहासिक इतिहास। क्या? प्राग ऐतिहासिक इतिहास। दूसरा दोस्तों क्या होगा हमारा, दूसरा साथियों हो जाएगा हमारा कौन सा? आदि ऐतिहासिक। दूसरा हो जाएगा दोस्तों आदि ऐतिहासिक काल। फिर दोस्तों तीसरा हो जाएगा हमारा ऐतिहासिक काल। ठीक है, प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, तीन भागों में बांट के पढ़ेंगे। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं शुरुआत से पढ़ना, कि शुरुआत से दोस्तों देखते हैं। ठीक है, तो चलिए पहला है दोस्तों प्राग ऐतिहासिक काल। देखिए प्राग ऐतिहासिक काल क्या था, समझिएगा। प्राग ऐतिहासिक काल क्या था मैं आपको बता दूं, इसके साक्ष्य मिलते हैं। देखिए किसी चीज के साक्ष्य मिलते हैं यानी प्रूफ तो मिलते हैं, कई चीजें मिलती हैं। ठीक है, प्राग ऐतिहासिक काल के साक्ष्य मिलते हैं। ठीक है, लिखित प्रमाण नहीं। देखो कोई चीज लिखित नहीं, जैसे मान लें दोस्तों कि आ, कोई पत्थर था तो पत्थर का प्रयोग होता, पत्थर दोस्तों कहीं दब गया तो पत्थर के साक्ष्य मिलेंगे। हाँ, इस काल में मानव ने पत्थर के कुछ यंत्र बना लिए थे, मगर उससे इसका कोई लिखा हुआ कोई प्रमाण नहीं मिलेगा कि कहीं कॉपी में लिखा हुआ मिल जाए कि प्रागैतिहासिक काल के बारे में, तो लिखित प्रमाण नहीं है। समझिएगा, दोबारा सुन लीजिएगा। देखिए इसके साक्ष्य तो मिलते हैं, साक्ष्य से पत्थर मिल गए, नुकीले टाइप के बने हुए औजार के तरीके ना, वो मिल गए, मगर उससे इसका कोई लिखित प्रमाण नहीं मिलता, लिखित प्रमाण नहीं मिलता, ये चीज़ याद रखेंगे। और देखिए प्रागैतिहासिक काल को भी हम तीन भागों में बांट सकते हैं। देखिए पहले हम इतिहास को तीन भागों में बांटे, वो हमने बता दिया है ना। अब दोस्तों प्राग ऐतिहासिक काल को भी हम तीन भागों में बांटेंगे। पूरा पाषाण काल, ठीक है, अब पहला है पूरा पाषाण काल। तो पूरा पाषाण काल के बारे में देखते हैं। देखिए इनमें कोई लिखित प्रमाण नहीं मिले सभी, क्योंकि ये भी तो उसी का भाग है, तो इसके लिखित प्रमाण नहीं है दोस्तों पूरा पाषाण काल का। देखिए इनके साक्ष्य मिले, जैसे कि इसमें होता क्या था, आपसे पूछेगा कि पत्थरों का सबसे पहले प्रयोग किसमें शुरू हुआ, तो पूरा पाषाण काल में। देखिए पूरा पाषाण काल में पत्थरों का प्रयोग हुआ। इस समय मानव जो है गुफा में रहते थे, जैसे दोस्तों जानवर गुफा में रहते उसी तरीके से मानव भी गुफा में रहते थे। इसी समय दोस्तों आग की खोज होती है दोस्तों, पत्थर से पत्थर टकराते थे वो वो लोग जब पत्थर से पत्थर लड़ाते थे दोस्तों आग की खोज हुई। अचानक दोस्तों आग लग गई और उन्हें भुना हुआ मांस खाने को मिला, जिससे उनको अच्छा लगा, तो उन्होंने दोस्तों इसी तरीके से आग की खोज कर ली। हम्म तो पूरा पाषाण काल में क्या हुआ, पत्थर का प्रयोग करते थे, गुफा में रहते थे, आग की खोज। दोस्तों ये थोड़ा सा आपसे इंपॉर्टेंट पूछ सकता है कि आग की खोज किस काल में हुई, तो पूरा पाषाण काल में। ठीक है, और एक चीज याद रखेंगे आप, अगर आपसे पूछे कि भारत में देखिए कौन थे, रॉबर्ट्स ब्रूस फ्रूटे, फूटे है ना, क्या नाम था इनका, रॉबर्ट्स ब्रूस फुटे या फ्रूटे दोस्तों कहते हैं। ये भूगर्भ वैज्ञानिक थे, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है ना। भूगर्भ वैज्ञानिक क्या थे, ये भूगर्भ वैज्ञानिक थे। इनके द्वारा दोस्तों खोजा गया संभवतः पहला पूरा पाषाण उपकरण कौन सा था, तो पलवरम हाथ की कुल्हाड़ी थी। याद रखेंगे, आपसे पूछेगा कि सबसे पहला दोस्तों हथियार कौन सा था या फिर उपकरण कौन सा था, तो पलवरम हाथ कुल्हाड़ी था दोस्तों। सबसे पहले मानव द्वारा प्रयोग में लाया गया पहला उपकरण कौन सा था? तो पलवरम हाथ कुल्हाड़ी दोस्तों किसने खोजा? तो रॉबर्ट्स ब्रूस फ्रूटे द्वारा खोजा गया। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन दोस्तों आया था कि माइक्रोलिथ क्या है। आपके एसएससी एमटीएस 2021 में पूछा गया कि माइक्रोलिथ क्या है। तो माइक्रोलिथ आपको बता दें जो छोटे पत्थर के औजार होते हैं दोस्तों, पत्थरों से छोटे छोटे जो औजार बनाए जाते थे उनका, उन्हीं को दोस्तों माइक्रोलिथ कहते थे, जिनका इस्तेमाल शुरुआती इंसानों द्वारा किया जाता था। तो माइक्रोलिथ मतलब क्या होता है कि छोटे छोटे दोस्तों पत्थरों के औजार ये माइक्रोलिथ कहलाते हैं। ठीक है, याद रखेंगे। तो हमने देखिए हमने क्या देखा कि भैया जो आपने प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा था उसमें हमने पूरा पाषाण काल देख लिया। क्या देखा, इसमें पत्थरों का प्रयोग होता था, इसी में आपकी पलवरम हाथी कुल्हाड़ी की खोज हुई थी। ठीक है, चलिए अब मध्य पाषाण काल के बारे में देखते हैं। तो मध्य पाषाण काल के बारे में अगर देखें तो यहाँ पे दोस्तों शिकार करना प्रारंभ कर दिया। अभी पूरा पाषाण दोस्तों शिकार नहीं होता था। मध्य पाषाण काल में क्या हुआ, शिकार करना शुरू कर दिया, नुकीले पत्थर के औजार बनाने शुरू किए, शिकार करना शुरू कर दिया। ठीक है, मध्य पाषाण काल में मानव ने शिकार करना शुरू कर दिया, तीर कमान का आविष्कार कर दिया दोस्तों, तीर धनुष तीर बना लिया। पशुपालन देखिए शिकार किया, पशुपालन शुरू कर दिया और तीर कमान की शुरुआत कर दी। अब दोस्तों आपको बता दें कि पशुपालन के प्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं, तो आदमगढ़ एमपी दोस्तों ये यूपी पीसीएस 2008 में पूछा गया। ठीक है, कि भैया मानव पशु पालते थे, इसके सबसे पहले साक्ष्य कहाँ से मिले दोस्तों, आदमगढ़ मध्य प्रदेश से। और आपको बता दें कि पहला पालतू पशु कौन था, कुत्ता था। यार के बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रथम पालतू पशु कौन था, कुत्ता था, और दूसरा पूछे तो घोड़ा था। ठीक है, याद रखें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए ये मध्य मध्य पाषाण काल में बागौर से पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। देखिए क्वेश्चन कैसे पूछेगा, निम्नलिखित में से कहाँ मध्य पाषाण काल में पशुपालन के साक्ष्य मिले तो दोस्तों तो बागौर से ना, ये ये भी याद रख लेंगे, याद रखेंगे मध्य पाषाण काल के पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले, बागौर से मिले। ठीक है, पहला पालतू पशु कौन है, कुत्ता है। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों हमने देखा, क्या देखा, दोबारा दिखाते हैं आपको कि मध्य पाषाण काल में मनुष्यों ने शिकार करना शुरू कर दिया। ठीक है, पशुओं को पालना शुरू कर दिया, तीर कमान का आविष्कार कर लिया, और पहला पालतू पशु कौन था, कुत्ता था दोस्तों। और पशुपालन के साक्ष्य सबसे पहले कहाँ से मिले, तो आदमगढ़ एमपी से। ये याद रखेंगे बिल्कुल इंपॉर्टेंट है कि पशुपालन के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिले, आदमगढ़ एमपी से। चलिए अब तीसरा दोस्तों भाग है नौ पाषाण काल। नौ पाषाण काल यहाँ पे कृषि और पशुपालन दोनों चीजें तैयार हो चुकी थी। और याद रखना ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, यूपी पीसीएस दो हज़ार उन्नीस सत्तानवे में पूछा गया कि मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त किया गया अनाज कौन सा था, जौ। सबसे पहले दोस्तों जौ को उगाया गया मनुष्यों द्वारा। ठीक है, और कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं दोस्तों, तो मेहरगढ़ पाकिस्तान से। ठीक है, और याद रखेंगे ये क्वेश्चन भी एसएससी जीडी दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया। क्या पूछा गया कि प्राचीनतम स्थायी जीवन के साक्ष्य कहाँ से मिले, स्थायी जीवन के दोस्तों प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिलते हैं, तो ये भी आपका मेहरगढ़ से। ठीक है, अभी तक देखिए अगर आपसे पूछेगा कि कृषि के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए थे तो मेहरगढ़ आप पाकिस्तान से बताएंगे। मगर दोस्तों ये पुराने शोध के अनुसार, अभी जो नवीनतम शोध हुआ ना, तो मैं आपको बता दूं, देखिए क्या है कि नवीनतम खोज के खोजों के अनुसार भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल उत्तर प्रदेश के लहुरा देव दोस्तों कहाँ पड़ता है? संत कबीर नगर पड़ता है, जहां से उन 9000 से 8000 ईसा पूर्व के मध्य के चावल के साक्ष्य मिले। और देखिए याद रखेंगे कि धान की खेती के साक्ष्य दोस्तों कोल्डी हवा में प्रयागराज में, ठीक है, याद रखेंगे। ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट, अगर पूछेगा कि दोस्तों कृषि के नवीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं तो आप बताएंगे लहुरा देव से, तब मेहरगढ़ नहीं बताएंगे दोस्तों। अगर अगर देखिए लहुरा देव ऑप्शन में नहीं है तब आप मेहरगढ़ बताएंगे, क्योंकि ये दोस्तों पुराना हो चुका है। नवीनतम शोध के अनुसार दोस्तों हमारा उत्तर प्रदेश जिला पड़ता है संत कबीर नगर, वहां से दोस्तों वहां के लहुरा देव से दोस्तों कृषि के साक्ष्य मिले हैं। तो याद रखेंगे अगर आपसे देखिए लहुरा देव आपके ऑप्शन में नहीं है तब आप मेहरगढ़ लगा सकते हैं, अगर दोनों है दोस्तों तब आपको लहुरा देव ही लगाना, क्योंकि नवीनतम साक्ष्य के अनुसार आपका लहुरा देव दोस्तों मिल जाएगा आपका कहाँ, संत कबीर नगर में। यहाँ दोस्तों बहुत पहले दोस्तों चावल के साक्ष्य मिले हैं, लगभग नौ हजार से आठ हजार ईसा पूर्व के दोस्तों चावल के साक्ष्य यहाँ मिले हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों धान की खेती के साक्ष्य कहाँ से मिले? कोल्डी हवा से, ठीक है। यहाँ पे धान की खेती हो रही थी, ये साक्ष्य आपके कोल्डी हवा से मिले हैं दोस्तों प्रयागराज में। हड्डियों से बने हथियार का प्रयोग किया जाता था दोस्तों इस समय, ठीक है। और पहिया का आविष्कार हो दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, पहिए का आविष्कार दोस्तों, इससे बहुत सी चीजें दोस्तों क्या हो गई, सरल हो गई, ठीक है। पहिए का आविष्कार दोस्तों नौपाषाण काल में। आपको बता दें कि मानव द्वारा खोजा गया पहला धातु क्या था? तांबा था दोस्तों। ये आपके UPSSSC PET 2021 में पूछा गया, याद रखेंगे। और तांबे का पहली बार प्रयोग कहाँ किया? ताम्र पाषाण युग में किया गया, ये भी आपके UPSSSC PET 2022 में पूछा गया। तो इन चीजों को भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। चलिए आप दोस्तों दूसरा जो काल है इतिहास का वो है आद्य ऐतिहासिक काल। आद्य ऐतिहासिक काल हमने देखिए क्या बताया था कि जो प्राग ऐतिहासिक काल था वहां दोस्तों साक्ष्य मिले और दोस्तों कोई लिखित प्रमाण नहीं मिले। अब याद रखेंगे आद्य ऐतिहासिक काल में क्या साक्ष्य भी मिलते हैं और लिखित प्रमाण भी मिलते हैं, मगर दोस्तों इनको पढ़ा नहीं जा सका। देखिए लिखित तो मिले मगर इनको पढ़ नहीं पाए लोग, ठीक है, पढ़ नहीं पाए दोस्तों। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि जैसे उनको दोस्तों पढ़ नहीं पाया गया, ठीक है। चलिए अब दोस्तों ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल में दोस्तों साक्ष्य भी मिले और पढ़ भी लिए गए दोस्तों। तो हमने तीन भागों में इतिहास को बांट के आपको समझाने की कोशिश भी की, प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ठीक है। समझ गए होंगे बहुत ही शानदार तरीके से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। अब दोस्तों हम सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देखेंगे। किसके बारे में देखेंगे? सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देखेंगे दोस्तों बेहतरीन तरीके से। तो चलिए सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में देखते हैं दोस्तों। आपको बता दें कि सिंधु घाटी सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। और देखिए अभी जो आपके वीडियो री एग्जाम का एग्जाम हुआ था दोस्तों 2023 का, UP triple S C video re exam 2023, इसमें दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया था कि हड़प्पा की सर्वप्रथम खुदाई, देखिए हड़प्पा की सर्वप्रथम संक्षिप्त खुदाई मतलब छोटी सी खुदाई किसके द्वारा की गई थी? तो आपको बता दें किसके द्वारा कराई गई थी, तो दोस्तों सर अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा। दोस्तों यही पहले क्या थे दोस्तों, पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष थे ना, याद रखेंगे। तो दोस्तों इन्हीं के द्वारा सबसे पहले दोस्तों संक्षिप्त खुदाई मतलब छोटी सी खुदाई करवाई गई थी।
याद रखेंगे UP triple S C video exam 2023 से पूछा गया क्वेश्चन था। अब दोस्तों आपको बताते हैं हड़प्पा सभ्यता की मोहरों पर दोस्तों किससे किससे चिन्ह है, तो दोस्तों बैल के मिल जाएंगे, हाथी के मिल जाएंगे, गेंडा के मिल जाएगा, भैंस का मिल जाएगा, इन सभी के अक्सर चिन्ह आपको देखने को मिल जाएंगे। इन सभी के चित्र अक्सर आपको हड़प्पा सभ्यता की मोहरों पर देखने को मिलेगा। दोस्तों ये एस एस सी जी डी में कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। चलिए और अगला दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के लोग दोस्तों पशुपति की पूजा करते हैं। दोस्तों याद रखेंगे आरआरबी एएलपी में पूछा गया क्वेश्चन है कि किसकी पूजा करते थे, पशुपति की, ठीक है। चलिए और दोस्तों ये चीजें आपको याद रखना कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कांस्य बना सकते थे दोस्तों, कांसा बनाते थे। कांसा बनाने के लिए दोस्तों किसका किसका प्रयोग करते थे, तांबा और टिन का। यानी आपसे पूछे कि कांसा क्या है, तो मिश्र धातु है, किसका किसके किससे मिलकर अंदर, तांबा, तांबा और टिन से मिलकर दोस्तों कांसा बनता है। क्वेश्चन आपके एमटीएस 2019 में पूछा गया। अब दोस्तों आपको बता सिंधु घाटी सभ्यता में अगर दोस्तों कांस्य की खोज कर ली गई तो इसे हम कांस्य युगीन सभ्यता भी कह सकते हैं। दोस्तों ये आपका आरआरबी एनटीपीसी 2017 पूछा गया कि कांस्य युगीन सभ्यता किसको कहते हैं दोस्तों, किसको बोलते हैं, तो सिंधु घाटी सभ्यता को। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता की एक दोस्तों विशेषता क्या थी कि दोस्तों यहाँ पे ना ईंट से बने हुए मकान आपको मिलते थे, यानी कि यहाँ पे दोस्तों ईंटों से बने हुए भवन का निर्माण किया गया था। ये आपके एनटीपीसी 2016 में पूछा भी जा चुका है, ठीक है। तो याद रखेंगे बहुत ही शानदार क्वेश्चन है आप सभी के लिए, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बात कर ले खोज की, तो याद रखेंगे 1921 में जॉन मार्शल की अध्यक्षता में भारती दयाराम साहनी ने की थी दोस्तों इसकी खोज, ठीक है। अब देखिए याद रखेंगे, देखिए जो आपका ये सिंधु घाटी सभ्यता है, इनके दोस्तों आपको बता दें चारों तरफ सबसे पूर्वी स्थल कौन सा है। देखिए समझिएगा, समझने की कोशिश करिएगा कि देखिए मान लिया दोस्तों कोई भी चीज़ होता है तो ये होता है पूरब, ये होता है पूरब, ये होता है पश्चिम, ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ। तो सबसे पूर्वी दोस्तों स्थल कौन सा मिला सिंधु घाटी सभ्यता का, तो आलमगीरपुर। कहाँ मिला? मेरठ दोस्तों, हमारे यूपी मेरठ में किस नदी किनारे? हिंडन नदी किनारे। आपको पता है हिंडन एयरपोर्ट भी है दोस्तों, ठीक है, कहाँ है? गाजियाबाद में, ठीक है। तो याद रखेंगे सबसे पूर्वी स्थल आपसे पूछेगा सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल कौन सा, तो आलमगीरपुर कहाँ है? हिंडन नदी किनारे मेरठ में। सबसे पश्चिमी स्थल दोस्तों पूर्वी वाला आपने बता दिया, ये हो गया। अब पश्चिमी वाला दोस्तों कौन सा है, तो सुतकांगे डोर है दोस्तों, कहाँ पर है? दास नदी किनारे पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है, पाकिस्तान में पड़ रहा है। सबसे उत्तरी कौन सा? मांडा है दोस्तों, जो कि चिनाब नदी किनारे जम्मू कश्मीर पड़ जाएगा। और सबसे दक्षिणी कौन है? दायमाबाद, जो कि प्रवरा नदी किनारे दोस्तों कहाँ पड़ेगा, तो महाराष्ट्र में पड़ जाएगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों इनके हम काल निर्धारण की बात करें कि काल निर्धारण कब से कब तक रहा है, तो देखिए काल निर्धारण की अगर मैं बात करूं तो तेरह देखिए बत्तीस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व तक, ये दोस्तों किसके अनुसार है? जॉन मार्शल के अनुसार है। किसके अनुसार है? जॉन मार्शल के अनुसार। जॉन मार्शल कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का जो समय था वो बत्तीस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर के सत्ताईस सौ पचास ईसा पूर्व तक था, ठीक है, जॉन मार्शल के अनुसार है।
वही दोस्तों मैं बात करूं कि कार्बन डेटिंग के अनुसार रेडियो कार्बन दोस्तों सी फोर्टीन के अनुसार क्या है, तो नवीनतम विश्लेषण पद्धति के द्वारा दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की तिथि दोस्तों कब से कब मानी जाती है, तो तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक मानी जाती है दोस्तों, जो कि सबसे ज्यादा मान्य भी सर्वाधिक मान्य है, क्योंकि ये कार्बन डेटिंग यानी रेडियो कार्बन सी फोर्टीन के अनुसार दोस्तों, ठीक है, तो ये चीज याद रखेंगे। तो अगर आपसे पूछता है दोस्तों ऑप्शन देकर तो आप ये वाली तिथि बताएंगे, ठीक है, कि तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से लेकर के सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व के तक विद्यमान थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। और एक चीज मैं बताऊं आपको कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी, तो भाव चित्रात्मक लिपि है जो कि दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है और पढ़ा नहीं जा सका। इसमें दोस्तों भाव चित्र बने हुए थे, भाव चित्रात्मक चित्र बने हुए थे दोस्तों, इनको पढ़ा नहीं जा सका। मगर दोस्तों एक चीज आभास होता है कि ये दाएं से बाएं की ओर लिखी गई थी, ठीक है। चलिए अगला है कि सिंधु घाटी सभ्यता, देखिए सिंधु लिपि, जो सिंधु घाटी सभ्यता से जो लिपि मिली है, सिंधु लिपि के विषय में सर्वप्रथम विचार करने वाले व्यक्ति कौन थे, तो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, ठीक है, जो कि आपको पता होगा पुरातत्व विभाग के अध्यक्ष भी थे ना। तो सिंधु घाटी, सिंधु घाटी सभ्यता जो लिपि निकली दोस्तों उसके विषय में सर्वप्रथम विचार करने वाले व्यक्ति कौन थे, तो अलेक्जेंडर कनिंघम थे। इन्होंने दोस्तों अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में बताया कि इस लिपि का संबंध दोस्तों ब्राह्मी लिपि से। इन्होंने कहा कि ये ब्राह्मी लिपि से संबंधित है, जैसे दोस्तों ब्राह्मी लिपि से देवनागरी लिपि निकली है उसी प्रकार से सिंधु लिपि भी ब्राह्मी लिपि के जैसे ही है, ठीक है, ये चीज याद रखना है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अलेक्जेंडर कनिंघम ने क्या बोला कि ये ब्राह्मी लिपि के जैसी ही है, ठीक है। चलिए, मगर पढ़ नहीं पाए। अब देखिए यार कहेंगे, अब देखिए सिंधु लिपि को पढ़ने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया, तो उन्नीस सौ पच्चीस में एल एम वेडल ने किया। देखिए सिंधु लिपि जो थी हमारी सिंधु सभ्यता की जो लिपि थी, इसको पढ़ने का सबसे पहले प्रयास किसने किया, तो एल एम वेडल ने, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों एक नोट करके लिख लीजिएगा कि दोस्तों ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि ना, ब्राह्मी लिपि और खरोष्टी लिपियों का उद्वाचित किसने किया, तो जेम्स प्रिंसेप ने किया, ठीक है। ये सी डी एस दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक। उद्वाचित मतलब पढ़ने का प्रयास किसने किया, तो जेम्स प्रिंसेप ने किया, ठीक है। और आपको बता दें जो खरोष्टी लिपि है ये दोस्तों बाएं से दाएं से बाएं लिखी जाती है, दाहिने तरीके से दाहिने दाहिने तरफ से बाएं की तरफ लिखी जाती है ना, तो याद रखेंगे, ये भी याद रखेंगे बी पी एस सी दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया क्वेश्चन, इसलिए हमने इसको डाल दिया। अब बात करेंगे दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के यहाँ दोस्तों समाज कैसा था, तो मातृ सत्ता, मतलब दोस्तों यहाँ पे मतलब माता के अनुसार दोस्तों सत्ता चलती थी, ठीक है। यहाँ पे मतलब कि मातृ सत्तात्मक दोस्तों, यहाँ पे महिलाओं की सत्ता थी, ठीक, ठीक है। चलिए अब दोस्तों व्यवसाय क्या था दोस्तों, ये लोग कृषि करते थे, व्यापार करते थे, कृषि, खेती और व्यापार करते थे दोस्तों, ठीक है। आपने मोहनजोदाड़ो मूवी देखी होगी दोस्तों, उसमें आपने देखा होगा कि ये लोग व्यापार भी करते थे, ठीक है। चलिए यहाँ पे वर्ग दोस्तों कैसे थे, तो एक पुरोहित था सबसे ऊपर, फिर व्यापारी, फिर अधिकारी, फिर शिल्पी, फिर श्रमिकों, ठीक है। ये दोस्तों लगभग पांच प्रकार के वर्गों में बटे हुए थे लोग, ठीक है। चलिए अब दोस्तों आपको बताते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल दोस्तों, जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं उन स्थलों के बारे में।
देखने वाले हैं। तो चलिए पहला स्थल क्या है? हड़प्पा। ठीक है, क्या है? हड़प्पा सभ्यता। दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के ही भाग हैं। तो पहला है हड़प्पा। दोस्तों इसका क्षेत्र कहाँ है? तैयार रखेंगे दोस्तों, ये आपके पाकिस्तान में पड़ता साहीवाल जिला। दोस्तों कहाँ से साहीवाल गाय आप सुनने होंगे ना, साहीवाल गाय सुनोगे ना, तो दोस्तों साहीवाल जिला में पड़ता है। ठीक है, हड़प्पा आपका कहाँ है? साहीवाल जिला में पाकिस्तान में पड़ता है। इसके उत्खननकर्ता कौन थे? तो 1921 में दोस्तों इसको इसको दोस्तों खोदा गया। ठीक, किसके द्वारा? दयाराम साहनी द्वारा। यार के उत्खननकर्ता कौन थे? दयाराम साहनी। दोस्तों 1921 में इसको इसकी खुदाई शुरू हुई। कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में दोस्तों। और एक क्वेश्चन देखिए आपके इसमें पूछा गया लेटेस्ट, तो यार कहें 1944 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक कौन थे? एम व्हीलर ने दोस्तों जब पदभार संभाला तो इन्होंने हड़प्पा की खुदाई का जिम्मा लिया था। दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपके UP R V U N L J E दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया। ठीक है, अब दोस्तों हड़प्पा किस नदी किनारे है? दोस्तों रावी नदी किनारे। कैसे याद रखेंगे? हरा, क्या याद रखेंगे? हरा, हरा हाथ से दोस्तों हड़प्पा, रा से रावी नदी। ठीक है, तो हरा किसके? रावी नदी। दोस्तों एसएससी जीडी में 2021 से पूछा गया कि हड़प्पा किस नदी किनारे है? तो रावी नदी किनारे। ठीक है, <clears throat> याद रख लेंगे हरा दयाराम है ना, हरा दयाराम रखेंगे, ऐसे याद रखेंगे हरा दयाराम। दोस्तों हा से हड़प्पा, रा से रावी नदी और दयाराम से दयाराम साहनी खोज करता। ठीक है, चलिए अब दोस्तों आपको बता दें इसमें पवित्र पशु कौन थे? तो याद रखें दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए कि पवित्र पशु कौन था दोस्तों? तो कुबड़ वाला बैल। क्या दोस्तों? कुबड़ वाला बैल और संग युक्त पशु दोस्तों, सींग के युक्त पशु पशु दोस्तों इसके क्या थे? पवित्र पशु थे आपके हड़प्पा सभ्यता में। ठीक है, ये आपके एसएससी जीडी 2021 में पूछा गया। और आपको बता दें एसएससी जीडी 2022 में क्या पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता में तांबा धातु दोस्तों जो उस समय दोस्तों व्यापार किया जाता था वो वर्तमान में कहाँ से प्राप्त होता है? तो मैं आपको बता दूं वर्तमान दोस्तों राजस्थान और ओमान से प्राप्त हुई है। ठीक है, ये एसएससी जीडी 2022 में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए और आपको बता दें हड़प्पा के निवासी दोस्तों कौन से खेल में रुचि रखते थे? दोस्तों शतरंज में। देखिए शतरंज आधुनिक शतरंज जैसा ही खेल था वो दोस्तों हड़प्पा के निवासी ये खेल खेला करते थे, एसएससी जीडी 2022 में पूछा भी गया है। ठीक है, <clears throat> और जुआ भी खेलते थे दोस्तों ना, तो हड़प्पा के निवासी दोस्तों जुआ और शतरंज दोनों खेलते थे। ठीक है, चलिए अभी देखिए आपके UP triple S C PET 2022 में क्वेश्चन पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए किसका प्रयोग करते थे दोस्तों? आपको बता दें मोम लोपी ढलाई यानी कॉस्टिंग का प्रयोग किया था दोस्तों। ये क्वेश्चन आपके UP triple S C PET 2022 में पूछा गया था। ठीक है, तो इसको भी याद रख लेंगे। अब देखिए विशेषताओं की मैं बात करूं तो हड़प्पा की विशेषताओं की बात करूं तो दोस्तों ये क्या था? शहरी निवासी था दोस्तों, शहर के तरीके गृह निर्माण दोस्तों घर को बना के रहते थे। यहाँ जले हुए गेहूं और जौ के साक्ष्य मिले हड़प्पा से। ठीक है, उसके अलावा कपास की खेती के भी साक्ष्य मिले। और दोस्तों यहाँ पे एक महिला के गर्भ से निकलता हुआ पौधे का चित्र भी प्राप्त हुआ, मछुआरों के चित्र मिले, कांस्य दर्पण दोस्तों कांस्य से बना हुआ शीशा मिला। ठीक है, शवों को दफनाने के साक्ष्य मिले, तांबे की इक्का गाड़ी मिली। और साथियों आपको बता दें कि पत्थर की बनी नृत्य करती हुई पुरुष की मूर्ति यानी नटराज स्थित में दोस्तों ये भी मिला। और ये आपके एस आर पी देखिए R R B N T P C दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया क्वेश्चन भी है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं मोहनजोदड़ो की दोस्तों। तो मोहनजोदड़ो को हम सिंध का बाग भी कहते थे, यार कहेंगे शायद आपको ना पता रहा हो, ठीक है, मृतकों का टीला ही पता रहा हो, मगर दोस्तों याद रखेंगे सिंध का बाग भी कहते हैं मोहनजोदड़ो को। ये एसएससी जीडी 2021 से पूछा गया क्वेश्चन कि किस स्थल को हम सिंध का बाग कहते थे, तो दोस्तों किसको बोलते हैं, मोहनजोदड़ो को। अब देखिए मोहनजोदड़ो दोस्तों कहाँ स्थित है, तो लरकाना जिला दोस्तों ये सिंध प्रांत पाकिस्तान में पड़ता है दोस्तों। ये सिंध प्रांत याद रखेंगे कहाँ पड़ता है, पाकिस्तान। दोस्तों ये आरआरबी एनटीपीसी 2021 में पूछा गया कि मोहनजोदड़ो दोस्तों कहाँ है, तो सिंध प्रांत, उसमें ऑप्शन था पाकिस्तान या फिर लरकाना जिला नहीं था, तो याद रखेंगे सिंध प्रांत में मोहनजोदड़ो, ठीक है। अब दोस्तों इसके उत्खनन करता कौन है, तो एक साल बाद देखिए 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की थी, तो 1922 में राखाल दास बनर्जी ने ना, है ना, मोहन को दोस्तों रखा था, किसने रखा था, राखाल, रखा मतलब राखाल दास ना दोस्तों। मोहनजोदड़ो की खोज राखाल दास बनर्जी ने की। और दोस्तों यहाँ से याद रखेंगे मौसी, क्या जैसे हमने हरा कहा था, तो यहाँ दोस्तों मौसी याद रख लेंगे, मो से दोस्तों मोहनजोदड़ो और सी से सिंधु नदी। तो मोहनजोदड़ो दोस्तों सभ्यता सिंधु नदी किनारे थी। ये भी आपके एसएससी एमटीएस 2019 से पूछा गया कि मोहनजोदड़ो किस नदी किनारे था, तो सिंधु नदी किनारे, ठीक है। चलिए अब देखिए सिंधी भाषा में मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है, तो दोस्तों मोहनजोदड़ो का अर्थ सिंधी भाषा में क्या होता है, मृतकों का टीला। ये क्वेश्चन ऐसे पूछा गया है कि मृतकों का टीला दोस्तों किस भाषा, देखिए मोहनजोदड़ो का किस भाषा में अर्थ मृतकों का टीला होता है, सिंधी भाषा में, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। और देखिए ये क्वेश्चन आपके आरआरबी ग्रुप डी 2018 में पूछा गया, देखिए आरआरबी एनटीपीसी 2021 में पूछा गया और यूपी ट्रिपल एससी वीडियो 2018 में पूछा गया कि मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है, मृतकों का टीला, डेड ऑफ माउंटेन भी कहते हैं ना, डेड ऑफ माउंटेन। और दोस्तों सबसे खास बात क्या है कि मोहनजोदड़ो दोस्तों विशाल अन्नागार और विशाल स्नानागार प्राप्त हुए। ये क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि विशाल स्नानागार या अन्नागार कहां से प्राप्त हुए दोस्तों, तो मोहनजोदड़ो से। अब देखिए ये क्वेश्चन आपके आरआरबी एनटीपीसी में पूछा गया था कि विशाल स्नानागार दोस्तों किस आकार में थे, तो आयताकार टैंक होते थे दोस्तों। विशाल स्नानागार एक आयताकार टैंक के तरीके होते थे, ठीक है। चलिए यहाँ दोस्तों बुने हुए कपड़े के साक्ष्य भी मिले और स्वास्तिक का चिन्ह मिला। दोस्तों स्वास्तिक का चिन्ह दोस्तों ऐसे बनता है, आपने देखा भी होगा, हो सकता है दोस्तों थोड़ी सी मिस्टेक हो, हाँ इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों बनता था, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए दोस्तों। ये हाँ ये सही है दोस्तों, ये स्वास्तिक का चिन्ह भी कहाँ से मिला है, तो ये मोहनजोदड़ो से ही हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है। चलिए कांसे की नर्तकी मूर्ति भी मिली दोस्तों। अब प्रत्येक मकान में एक कुआं के साक्ष्य भी मिलते, मतलब हर एक मकान में कुएं के साक्ष्य होते थे। नटराज की मूर्ति मिली और दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति मिली। देखिए दाढ़ी युक्त दोस्तों एक पुजारी था, उसकी मूर्ति मिली और पुजारी राजाओं की मूर्ति मिली दोस्तों। यहाँ पे यार कहेंगे पुजारी राजाओं की मूर्ति से ये देखिए आपके वीडियो री एग्जाम 2023 में पूछा गया अभी लेटेस्ट में। और पशुपतिनाथ की मोहर भी मिली दोस्तों, ये आपके वीडियो री एग्जाम 2023 में पूछा गया। देखिए कितने अभी लेटेस्ट क्वेश्चन आपके लिए मैं लेकर के आया हूं, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं चन्हूदड़ो की दोस्तों।
तो चन्हूदड़ो की बात करते हैं, ये क्षेत्र कहाँ है? तो चन्हूदड़ो दोस्तों कहाँ पड़ता? सिंध के प्रांत पाकिस्तान में ही पड़ता दोस्तों। और इसके उत्खनन करता कौन थे? गोपाल जी, गोपाल मजूमदार 1935 में इसकी खोज करते हैं। और देखिए उत्खनन के निर्देश किसने दिए थे? तो जे एच मैके ने दोस्तों उत्खनन के निर्देश दिए थे। ये आपके यूपीपीसी 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। और दोस्तों चन्हूदड़ो भी किस नदी किनारे है? सिंधु नदी किनारे, ठीक है, सिंधु नदी किनारे। तो देखिए मोहनजोदड़ो भी सिंधु नदी किनारे है, वो भी है ना सिंध प्रांत में पड़ता है, ठीक। तो याद रखेंगे सिंधु नदी किनारे इसी दोस्तों ये चीज एक याद रखेंगे कि दोस्तों जो चन्हूदड़ो है ना, ये सिंधु घाटी सभ्यता का औद्योगिक नगर है, यानी कि यहाँ पे दोस्तों उद्योग भी चलते थे दोस्तों, ठीक है, याद रखेंगे। अब दोस्तों यहीं पर दोस्तों मनका बनाने कारखाना भी था। और देखिए यहाँ पे क्या क्या मिला, तो लिपस्टिक मिली दोस्तों, काजल मिला, कंघा मिला। देखिए उस समय इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि उस समय भी लड़कियां क्या थी दोस्तों, ब्यूटी पार्लर का यूज करती थी, मतलब कि आप समझ सकते हैं लड़कियां जो थी दोस्तों वो क्या करती दोस्तों, सजने संवरने के लिए ऐसे जैसे अभी करती ना, काजल लगा लिया, कंघा लगा लिया, लिपस्टिक लगा लिया, वैसे उस समय भी होते थे दोस्तों। और कंघा किसका मिला था? हाथी के दांत का, यानी हाथी के हाथी को मार के दोस्तों कंघा बनाती थी लड़कियां उस समय, ठीक है। चलिए, और तो बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पदचिन्ह, यानी कुत्ते बिल्ली को दौड़ा रहे हैं कुत्ते और उनके पदचिन्ह मिले, यानी कि पैरों के चिन्ह मिले हैं, ठीक है। चलिए अब तो लोथल की बात कर ले। लोथल दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये बंदरगाह था, ठीक है। लोथल ऐसे दोस्तों अपने गुजरात, अहमदाबाद गुजरात में मिलता है, ठीक है। और आपको बताते हैं कि लोथल के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। उत्खनन करता कौन सा? 1935 में रंगनाथ राव ने करवाया। भोगवा नदी किनारे था, तो लोथल किसके किस नदी किनारे था? भोगवा। और तो यह मानव निर्मित क्या था? बंदरगाह था। Very very important, UP triple S C PET 2022 में पूछा गया कि दोस्तों मानव निर्मित बंदरगाह कौन सा था? लोथल, ठीक है, याद रखेंगे। और इसकी विशेष बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी मनका निर्माण का विशिष्ट केंद्र था, ये एनडीए 2021 से पूछा गया। लोथल में मनका निर्माण का एक विशिष्ट केंद्र था। और दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का व्यापारिक नगर भी था ये, ठीक है। लोथल बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों व्यापार करने के लिए, क्यों? क्योंकि ये दोस्तों बंदरगाह किनारे था जहां से व्यापार अच्छे से हो सकता था, ठीक है। यहाँ दोस्तों बाजरा, चावल, आटा पीसने की चक्की भी थी दोस्तों। आपको पता है कि जैसे आप लोग अभी भी आटा चक्की से पिसाते हैं उसी तरीके से यहाँ भी दोस्तों थी, ठीक है। हाथी के दांत मिले और घोड़े के हड्डियों के साक्ष्य भी मिले हैं दोस्तों। और युगल समाधान, मतलब कि दो लोगों को साथ में दफनाने की प्रक्रिया, जैसे अभी भी दोस्तों क्या होता है, अभी भी देखते हैं जैसे दादा और दादी को साथ में दफनाते हैं, उनकी दोस्तों क्या समाधि बनाते हैं, वैसा दोस्तों यहाँ पे मिला। यूपी पीछे 2016 पूछा गया, स्वर्ण के आभूषण मिले और दिशा मापक यंत्र, जैसे कंपास है तो दोस्तों वैसा ही एक दिशा मापक यंत्र भी यहाँ से प्राप्त हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। तो दिशा मापक यंत्र भी हमको यहाँ से मिलता है। तो देखिए लोथल लोथल के बारे में सबसे अगर इंपॉर्टेंट कोई चीज़ है तो मैं आपको बताऊंगा, इस इस चीज़ को याद रखेंगे कि मानव निर्मित यह बंदरगाह, यह एक बंदरगाह था, कहाँ पर था दोस्तों? गुजरात के अहमदाबाद में, ठीक है। चलिए अब काली बंगा याद रख लेंगे दोस्तों। काली बंगा अर्थ क्या होता है, आपके एसएससी जीडी 2021 पूछा गया। काली बंगा, ठीक, काली बंगा का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ी दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे ना। काली बंगा का अर्थ क्या होता है? काले रंग की चूड़ी दोस्तों। ये क्षेत्र कहाँ पड़ता है? तो हनुमानगढ़ राजस्थान में दोस्तों पड़ेगा। इसके उत्खननकर्ता कौन है? उन्नीस सौ तिरपन में बालकृष्ण थापर व अमलानंद घोष जी ने करवाया था। और ये घग्गर नदी किनारे, काली घग्गर ना, काली घग्गर यानी काला, काली बंगा किसके? घग्गर नदी किनारे। यहाँ पे होता क्या दोस्तों, जुते हुए खेत के साक्ष्य मिलते। S S C C H S L दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया कि जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो काली बंगा से, ठीक है। ऊंट की हड्डियों के साक्ष्य कहाँ मिले? काली बंगा। दोस्तों राजस्थान में तो ऊंट की हड्डी मिल सकते हैं, ठीक है। अग्नि हवन कुंड कहाँ से मिला? काली बंगा से, ठीक है। लकड़ी का हल कहाँ से मिला? काली बंगा से। चलिए अगला है राखी गढ़ी दोस्तों, ये हिसार हरियाणा में पड़ेगा। इसकी खोज दोस्तों किसने करवाई, उत्खनन करता कौन है, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में सूरज भान जी ने करवाया। और ये भी घग्गर नदी किनारे है। ताम्र, यहाँ से क्या मिला? ताम्र उपकरण मिला। हड़प्पा लिपि युक्त दोस्तों मुद्रा भी मिली, मतलब हड़प्पा की लिपि में लिखी हुई दोस्तों मुद्राएं भी मिली। तो अगला है बनावली। दोस्तों बनावली कहाँ है, तो हिसार हरियाणा में पड़ता है। ये देखिए आपके UPSSSC 2023 दोस्तों अभी लेटेस्ट एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन कि बनावली कहाँ है, तो हरियाणा में। उत्खनन करता कौन था, उन्नीस सौ तिहत्तर में रविंद्र सिंह बिष्ट द्वारा करवाया गया। किस नदी किनारे? सरस्वती नदी किनारे, ठीक है। और यहाँ दोस्तों आपको क्या मिलता है, तो बनावली दोस्तों मिट्टी का हल मिलेगा, जौ के दाने मिले हैं और सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए के साक्ष्य मिले, यानी इस समय बैलगाड़ी भी थी दोस्तों, ठीक है, सड़कों पर बैलगाड़ी के पहिए के साक्ष्य भी मिले, ठीक है। अगला है रोपड़। रोपड़ की बात कर ले दोस्तों, रोपड़ कहाँ पड़ेगा, तो रूपनगर पंजाब में दोस्तों पड़ता है, ठीक है। उत्खननकर्ता कौन थे, तो 1955 में यज्ञदत्त शर्मा थे। और सतलज नदी किनारे, देखिए रोपड़ रोस है ना, रोस से याद रखेंगे, रोस से रोपड़ और साथ से सतलज नदी, ठीक है, रोस हो गया, रोस हो गया है ना, पंजाब में रोस हो गया, यानी कि रोपड़ पंजाब और सतलज, ठीक है। यहाँ पे क्या मिला, तो कुल्हाड़ी, तांबे कुल्हाड़ी मिली और मानव साथ कुत्ते को दफनाने के साथ। दोस्तों ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर सकते हैं दोस्तों कि मानव के साथ कुत्ते भी दफनाए जाते थे, कहाँ पे, रोपड़ में। सेलखड़ी की मोहरे भी रोपड़ से बरामद हुई, ठीक। अगला है रंगपुर दोस्तों, रंगपुर कहाँ पड़ेगा, तो काठियावाड़ जिला दोस्तों, ठीक है, काठियावाड़ जिला गुजरात में। उत्खनन करता उन्नीस सौ चौवन में एस आर राव ने करवाया। और किस नदी किनारे, भादर नदी किनारे दोस्तों, यहाँ से ज्वार बाजरा और धान की भूसी के भी साक्ष्य मिलते हैं दोस्तों। ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बस इतना याद रखेंगे कहाँ पे, गुजरात में, ठीक है। आलमगीरपुर आपको बताइए हमारे उत्तर प्रदेश यानी मेरठ के उत्तर प्रदेश में है दोस्तों, हिंडन नदी किनारे और सबसे पूर्वी स्थल है आलमगीर। क्या है, हिंडन नदी किनारे। इसके उत्खनन करता कौन है, उन्नीस सौ अट्ठावन में यज्ञदत्त शर्मा ने करवाया था। सबसे पूर्वी स्थल है दोस्तों, ये याद रखेंगे। और यहाँ पर क्या मिला, तो मृद भांडों पर दोस्तों रंगीन चित्रकारी मिली दोस्तों यहाँ से, ठीक है। और सुतकांगे डोर की बात करते हैं तो बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है। ये कहाँ पड़ता है, बलूचिस्तान पाकिस्तान में पड़ता है दोस्तों क्षेत्र। और उन इसके उत्खनन करता कौन है, उन्नीस सौ सत्ताईस में, और क्या कौन है, ऑरेल स्टाइन है ना। और किस नदी किनारे दोस्तों सुतकांगे डोर है, तो दास्क नदी किनारे। किसके किनारे, दास्क नदी किनारे दोस्तों। और ये भी क्या है, एक बंदरगाह है। जैसे हमने पढ़ाया कि लोथल क्या दोस्तों, वो भी बंदरगाह था, और ये भी दोस्तों बंदरगाह आपसे पूछेगा सुतकांगे डोर, निम्नलिखित में से बंदरगाह कौन सा है, सुतकांगे डोर और लोथल दोनों था, तो ए और बी दोनों जाएंगे ना, इस तरीके से याद रखेंगे ये बंदरगाह ये भी था। और दोस्तों आपको बता दें जब बंदरगाह है तो विदेशों से भी व्यापार होंगे, तो यार यहाँ से दोस्तों ये साक्ष्य मिलते हैं कि बेबी लोग से भी ये जो व्यापार करते थे ना, विदेशों से भी व्यापार करते थे, ठीक है। चलिए, और मानव अस्थि राख से भरा हुआ बर्तन, जैसे अभी का होता है मानव मर जाता है उसको जलाने के बाद दोस्तों उसकी राखी हंडे में रख लेते हैं, तो उसी प्रकार से यहाँ भी हो रहा था। मांडा की बात करते हैं, जम्मू कश्मीर में दोस्तों उत्खनन करता कौन है, उन्नीस सौ बयासी में जगपति जोशी जी ने। नदी कौन सी, चिनाब नदी, ठीक है।
चलिए सबसे उत्तरी स्थल है दोस्तों, और ये बात करते हैं यहाँ से ब्लेड मिली और मुहरों के भी साक्ष्य यहाँ से मिलते हैं। वहीं बात कर ले धौलावीरा के दोस्तों, ये गुजरात में पड़ता है, एसएससी एमटीएस में पूछा गया धौलावीरा कहाँ है, तो गुजरात में, ठीक है। और यहाँ से पूछा गया कि जलाशयों के साक्ष्य कहाँ मिलते हैं, धौलावीरा दोस्तों, ये भी एसएससी एमटीएस 2017 में पूछा गया। वही दोस्तों सुतकोटदा दोस्तों कहाँ पड़ता है, गुजरात में, ये आपके एसएससी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन था। देखिए मैं आपको बता दूं, देखिए जो भी इंपॉर्टेंट स्थान थे वो हमने करवा दिए, ठीक है। अभी देखिए बहुत सारे स्थान हैं, मगर आपको बहुत सारे स्थान याद करने की आ, समय भी नहीं है और दोस्तों याद भी नहीं कर पाएंगे, तो इतने हमने करवा दिए जो कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कहीं ना कहीं परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो ये चीज़ें हमने करवा दी। I hope दोस्तों ये सेक्शन आपको पसंद आया होगा। देखिए अगर आपको लगता है कि आपको अच्छा लगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट करके जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है, बता सकते हैं कैसा लगा, और हम नेक्स्ट क्लासेस भी आपको लेकर आएंगे। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा थोड़ा सा, ठीक है। चलिए और एक बार दोबारा बता दोस्तों, हमारी कनिष्ठ सहायक के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ टीम दोस्तों आ चुकी है। आपको बता दें कि सफलता 2.0 बैच के साथ दोस्तों मात्र ये जो अड़तीस सौ इकतीस पदों के लिए दोस्तों मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में, जिसमें मैं और संजीव सर दोस्तों खुद Junior Assistant सेलेक्टेड हैं। उसके अलावा दोस्तों विवेक सर भी सिलेक्टेड हैं। आपको संजीव संदीप सर द्वारा दोस्तों आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से साइंस की क्लासेस दी जाएंगी। किसी भी प्रकार की जानकारी दोस्तों आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप, फोन या फिर कुछ भी करके आपसे पता कर सकते हैं। बहुत ही शानदार तरीके से मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में दोस्तों आपको ये बैच मिल जाएगा। इसके अलावा मैं साथियों को बता दूं कि आ, पुलिस के लिए दोस्तों हमने एक बैच लॉन्च किया, ड्रीम बैच दोस्तों आपको समझ में आज आ रहा होगा, ठीक है। ये भी आपको हमारे Gyan RBL ऐप पर मिल जाएगा दोस्तों। पहले जाइए आप प्ले स्टोर में, वहां से Gyan RBL ऐप डाउनलोड करिए, वहां दोस्तों ये ये भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ज्वाइन कर सकते हैं, कोई अगर दिक्कत आ रही कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना नंबर दे सकते हैं, हम हम सीधा संपर्क आपसे कर लेंगे। चलिए दोस्तों कैसी लगी वीडियो जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you, love you all.